सबसे पहले देव भूमी को दंडवत, देव भूमी के सभी साथियों को, सभी लोगों को मेरा प्रणाम। चारधाम की आत्रा शिरू होने पे सभी लोगों को बहुत बहुत बदाई। उत्राखंड को बने हुए 21 सालों गए। इन 21 सालों में इन पार्टियों ने, इन नेताओं ने उत्राखंड की दुर्दशा करने में कोई कसर नी छोड़ी। नदियां लूट ली, पहाड लूट लिये, जंगल लूट लिये, जो मिला वो ही लूट लिया हैं लोगों ने। आज पिछले कुछ दिनों से, पिछले कुछ महीनों से, कोटियाल साथ के साथ बैठके, उत्राखंड के लोगों के साथ बैठके, देव भूमी के लोगों के साथ बैठके, इन 21 सालों की दोज़दर्शा को 21 महीनों में ठीक करने का, हम लोग प्लैन बना रहे हैं, और वही प्लैन, एक एक करके, आप लोगों के सामने लेके आ रहे हैं। कैसे स्कूल बनाए जाएंगे, कैसे अस्पताल खुले जाएंगे, कैसे 24 घंटे बिजली मुहया कराई जाएगी, कैसे सडके ठीक की जाएंगी, कैसे खेती ठीक की जाएगी, कैसे रोजगार मुहया कराई जाएंगे, इन सारी चीजों के उपर जो 21 साल में इन सब ने मिलके दुर्दिशा की है इस दुर्दिशा को 21 महीनों में ठीक करने का पूरा प्लैन हम लोगों ने उत्राखंड के लोगों के साथ मिलके तैयार किया है उस प्लैन का पहला बिंदू मैं अभी जब कुछ हफते पहले आया था तब आपके बीच में रखा था कि लोग बिजली के बिलों से परेशान है किसान बिजली के बिलों से परेशान है पुराने अनापशना बिलों से परेशान है तो हमने कहा कि जैसे दिल्ली में करके दिखाया दिल्ली में आज लगबग 73 प्रतीशत लोगों को मुफ्त बिजली मिलती है, हमने करके दिखाया है, हम जूठे वादे नहीं करते हैं, ऐसे ही उत्राखंड में आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, तो 300 यूनिट बिजली मुफ्त देंगे, पुराने बिजली के बिल्माफ करेंगे, किसानों को मुफ्त बिजली देंगे, और 24 घंटे ऐसा नहीं कि भई, irresponsible statement है, कोई कहेगा मुफ्त बिजली देंगे तो बिजली नहीं आएगी, 24 घंटे बिजली आएगे और मुफ्त बिजली आएगे और मैं कोई नेता नहीं हूं मेरे को नेता गिरी करनी भी नहीं आती हमारी ये कमजोरी भी है कि हमारे को राजनीती नहीं करनी आती इसलिए चौबेस घंटे ये लोग हमको गालियां देते रहते हैं लेकिन मैं जो कहता हूँ वो करता हूँ और कहने के पहले पूरा होमवर्ग करके आता हूँ तो हमने कहा मुफ्त बिजली देंगे तो देंगे चौबेस घंटे बिजली देंगे तो देंगे दिल्ली में करके दिखाया है आज देव भूमे के युवाओं का दर्द आज देव भूमे के युवाओं की जो तकलीफ है उसके बारे में बादचित करने के लिए आया हूँ जैसा भी कोटियाल साब कह रहे थे उत्राखंड के युवाओं में खूब अनिर्जी है उत्राखंड के युवाओं को जब भी अफसर मिला उसने गजब के काम करके दिखाए है उत्राखंड का युवाओं जब फौज में जाता है तो गजब की शक्ति दिखाता है लेकिन पिछले 21 सालों की जो दुर्दशा इन पार्टियों और नेताओं ने मिलके किये उन्होंने युवाओं की भी दुर्दशा कर दिया आज युवा के पास अफसरों की तलाश में उत्राखंड के अंदर उसको जब अफसर नहीं मिलते तो उसको अफसरों की तलाश में अपना घर बार छोड़के पूरे चारों तरफ दुनिया में देश की तरफ जाना पड़ता है कोई अपना घर छोड़के नहीं जाना चाता अपनी मर्ची से सब चाते हैं कि मैं अपने घर में ही रहूं अपने गाउं में ही रहूं अगर मुझे वहाँ अफसर मिल जाए तो लेकिन आज सबसे बड़ी समस्या उत्राखंड की उसका पलायन बन गई है एक तरह से उत्राखंड पलायन पर देश बन गया है और युवा बहुत ज़ादा दुखी है हर युवा को रोजगार चाहिए युवा भीख नहीं मांग रहा उसका अधिकार है हर युवा को रोजगार चाहिए और ये हो सकता है आप पूछेंगे ये हो सकता है कि ये हो सकता है इस पर हमने खूब चर्चा की घंटों चर्चा की इस पर खूब प्लानिंग करी हम लोगोंने एक ही शर्त है अच्छी नियत वाली सरकार चाहिए तो उत्राखंड के युवाओं को रोजगार देने के लिए उत्राखंड के युवाओं को रोजगार मौहया कराने के लिए आज मैं छे गोशनाएं कर रहा हूं आम आद्मी पार्टी की सरकार बनेगी तो उत्राखंड के हर बेरोजगार युवा के लिए रोजगार मुहया कराये जाएगा ये पहली घोशना दूसरी घोशना जब तक उस बेरोजगार युवा को रोजगार नहीं मिल जाता हर परिवार से एक युवा को पांच हजार रुपे महीना दिया जाएगा जब तक उसके लिए रोजगार मुहया नहीं करा दिया जाता इस को अब बेरोजगारी भत्ता कह लिजिए जो अमर जी कह लिए तीसरा सरकार में और प्राइवेट में असी पर्स्तिशत नौकरियां उत्राखंड के बच्चों के लिए रिजर्व की जाएंगे चौथा सरकार बनने के छे महीने के अंदर एक लाख सरकारी नौकरियां तयार की जाएंगे आप पुछेंगे कैसे होंगी लगब पचास से साथ हजार तो वेकेंसी हैं सरकार में अभी और उसके बाद जैसे मैंने बताया और आने वाले दिनों में मैं और कई बार आँँगा हम इतने स्कूल, अस्पताल, सड़के, महला क्लिनिक हमने इतने सारे प्लान बना रखे हैं जो एक एक करके आपके साथ शेयर करेंगे इन सबकों मिलाके इतनी नौकरियां पैदाओंगे नई नौकरियां क्रियेट की जाएंगे सरकार के अंदर तो लगबग छे महीने के अंदर एक लाख नौकरियां तयार की जाएंगे सरकार में दिल्ली में अभी हमने एक एक्सपेरिमेंट किया था जो बेहत सक्सेस्फुल रहा हमने एक जॉब पोटल बनाया हमने का भी जो नौकरी देने वाले हैं वो इस पे अपनी सारी नौकरियां कर दो और जो नौकरी लेने वाले हैं वो भी कर दो करोना के वक्त में बहुत सारे लोग बेरुज़कार हो गए थे आपको जानके ताज्यूब होगा दस लाख नौकरियां इस जोब पोटल पे आई थी दस लाख नौकरियां इस जॉब पोर्टल पर एडवर्टाइज हुई थी ऐसा ही जॉब पोर्टल उत्रा खंड के बच्चों के लिए तयार किया जाएगा जहां पे नौकरी देने वाले और नौकरी लेने वाले आपस में मिल सकें और मैं समझता हूँ इसके अंदर बहुत बड़ी ताकत है और छटा एक अलग से मंत्राले बनाया जाएगा रोजगार और पलायन मामलों का मंत्राले उस मंत्राले का काम होगा कि रोजगार के नएने अफसर तयार करना एक तरफ और दूसरा युवाओं को पलायन करने से रोकने के लिए सभी उचित कदम उठाना और तीसरा जो लोग उतरा खंट छोड़के चले गये हैं वो अगर वापस आना चाहते हैं पलाइम कर चुके हैं वो वापस आना चाहते हैं उनके लिए उचित कंडिशन्स तैयार करने हमने बैठ के इसका काफी जैसा मैंने कहा कि एक लाख तो ये छे चीजें मोटी मोटी हैं एक लाख तो सरकारी नौकरियां तैयार की जाएंगी प्राइवेट सेक्टर में बहुत न अफसर हैं इंफानाइट अफसर हैं इंफसर तूरिजम का जबरदस्त इंफसक्टर तयार किया जाएगा इसमें वाइल्ड लाइफ है एडवेंचर टूरिजम है इतनी किसम किसम की जड़ी बूटियां हैं बायोटेक इंडस्ट्री शुरू की जा सकती है पूरी दुनिया स कोटियाल साब ने एनाउंस किया था कि आम उत्राखंड को पूरे विश्व के हिंदूओं की अध्यात्मिक राजधानी बनाया जाएगा इसी एक एलान के अंदर इतने सारे जॉब्स की अपरचुनिटीज नहत हैं असीमित अपरचुनिटीज हैं तो मैं और कोटियाल साब जो हमारे सीम कैंडिरेट हैं उनको नौकरी दिलवाना आता है उन्होंने अभी तक दस हजार बच्चों को तब नौकरी दिलवाई जब उनके पस कोई ताकत नहीं थी उनके असकोई शक्ती नहीं थी इच्छा थी दिल में बस के मेरे बच्चे बेरुजगार क्यों है मेरे उतराखंड के बच्चे बेरुजगार क्यों है तो उनके नियत भी है इच्छा भी है और करना भी आता है उनको नौकरी दिलवाना भी आता है तो अगर आप भाजपा को वोट दोगे तो हर महीने एक स सीम मिलेगा और अगर आप आम आदमी पार्टी को वोट दोगे तो पान साल का एक स्टेबल सीम मिलेगा जो आपके बच्चों को रोजगार देगा तो मैं समझता हूं कि इन घोशनाओं के लागू होने से उत्राखंड में पलायन बंद होगा और धीरे धीरे आने वाले कुछ महीनों के अंदर जो मैंने बताया कि 21 सालों की दुर्दशा को 21 महीने में कैसे ठीक करना है जितनी घोशनाएं मैं कर रहा हूं यह सारी एक एक घोशना पूरी होगी एक मोका कोटियाल सापको देके देखो आप दिल्ली के अंदर हम लगबग 22 करोड की सबसीड़ी देते हैं बिजली पे अब मोटे मोटे तौर पे मैं आपको एक चीज आपसे पूछना चाहता हूं एक सरकार है वो सरकार आपसे 60,000 करोड का टेक्स लेती है सारा पैसा खा जाती है और फिर जब आपके पास आती है कहते हैं जी देखो कोईले के दाम बढ़ गए ट्रांसपोर्ट के दाम बढ़ गए अब तो बिजली के दाम बढ़ाने बढ़ेंगे और वो आपके बिजली के दाम बढ़ा देते हैं दूसरी सरकार है वो ब्रष्टाचार नहीं करती आपके टैक्स भी नहीं बढ़ाती उतना ही साथ हजार करोड का टैक्स है उसे उसे पैसे बचा लेती है जैसे हम घर में पैसे बचाते हैं अपने बच्चों के लिए पैसे बचाते हैं पेट काट के लिए वो आपके लिए पैसे बचा लेती है और जब पैसे बच जाते हैं तो कहते हैं थोड़ी सी बिजली सस्ती कर लो बिजली मुफ्त ले लो बताओ दोनों में से कौन सी सरकार जाद अच्छी वो ही सरकार जाद अच्छी हमने टेक्स नहीं बढ़ाया दिली में उसी tax के अंदर उल्टे tax कम कर दिये जब हमारी अब तो खेर GST आ गया जब पहले दो साल हमारी दिल्ली में सरकार की हमने वैट के rate सारी चीजों पर 12% से कम करके 5% कर दिये थे tax के rate कम कर दिये tax के चोरी बंद कर दी collection हमारी 30,000 करोड से 60,000 करोड होगी दिल्ली के अंदर उसी से आप लोगों को फाइदा पहुचाया हमने कोई extra tax नहीं लगाया उसी चीज़ को इसी तरह से उत्रा खंड के अंदर उत्रा खंड के finances को ठीक किया जाएगा चोरी को बंद किया जाएगा ब्रष्टाचार को खतम किया जाएगा इसी लिए हम एक इमांदार आदमी को मुख्यमंत्री का candidate बना रहे हैं अगर हम बिजली मुफ्त दे रहे हैं इससे गरीबों को फाइदा है की नहीं है अगर हम 24 घंटे बिजली देंगे गरीबों को फाइदा अगर मैं किसानों की बिजली माफ कर रहा हूँ किसान तो सबसे गरीब तबका है अपने देश का कौन बात करता है किसानों की बस वोट लेने जाते हैं तेड़े मेड़े रास्ते मगर सीधे सच्चे लोग अगर बात कर दो लोग